जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2021 में हनुमान जयंती का पर्व कब मनाया जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम बात करेंगे हनुमान जयंती की पूजन सामग्री व संपूर्ण पूजा विधि के बारे में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हनुमान जयंती के दिन राम भक्त हनुमान जी की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन हनुमान जी का जन्म माना जाता है। हनुमान जी को कलयुग में सबसे प्रभावशाली देवता माना जाता है। हनुमान जी भगवान शिव जी के ग्यारहवें रुद्र अवतार माने जाते हैं। इनके पिता का नाम केसरी और माता का नाम अंजना था। बजरंगबली भगवान श्री राम जी के परम भक्त थे। हनुमान जयंती के दिन भक्त बजरंगबली के नाम का व्रत रखते हैं। इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला और बूंदी के प्रसाद का भोग लगाते हैं। ये दिन हनुमान भक्त के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस दिन लोग हनुमान मंदिर जाकर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। वहीं लोग इस दिन अपने घरों में सुंदरकांड और रामायण का भी पाठ करवाते हैं। आपको बता दें कि हनुमान जी को चिरंजीवी भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है कभी न मरने वाला। बजरंगबली अपने भक्तों से शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, हनुमान जी को बजरंगबली के अलावा पवन सुत, पवन कुमार, अंजनी सुत, बाली बीमा, महावीर, संकट मोचन, मरुतसुता, मारुति, अंजने और रुद्र नाम से भी जाना जाता है। चलिए अब बात करते हैं कि साल 2021 में हनुमान जयंती का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि 27 अप्रैल 2021 दिन मंगलवार को हनुमान जयंती का पर्व मनाया जाएगा और पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 26 अप्रैल 2021 की दोपहर को बारह बजकर चौवालीस मिनट पर होगी और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 27 अप्रैल 2021 की सुबह नौ बजकर एक मिनट पर होगी। चूँकि हनुमान जी का जन्म पूर्णिमा की रात में हुआ था, इसलिए मान्यता है कि पूर्णिमा काल की अवधि में हनुमान जी की पूजा संपन्न करना शुभ होता है। ऐसा माना जाता है कि हनुमान जयंती के अवसर पर रात्रि के समय हनुमान जी की पूजा करना अत्यंत फलदायी होता है।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे पूजन सामग्री के बारे में। आप पूजा के लिए लकड़ी की चौकी या पटा लें, लाल कपड़ा या लंगोट, हनुमान जी की मूर्ति या फोटो ले लें, अक्षत, तुलसी की पत्ती, धूप दीप, घी, फल, फूल, माला, चमेली का तेल, सिंदूर, रोली, चंदन, जनेऊ, इत्र, पान का बीड़ा, नैवेद्य में गुड़ और भुने हुए चने, बेसन के लड्डू आदि सामग्री की आवश्यकता होती है। दोस्तों, इस दिन व्रत रखने वाले को कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है। हनुमान जी की पूजा में ब्रह्मचर्य का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है, इसलिए आपको हनुमान जयंती के दिन एक दिन पहले से ही ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। हनुमान जयंती के दिन सुबह प्रातःकाल उठकर राम, सीता और हनुमान जी का स्मरण करें और स्नान करने के बाद साफ कपड़े पहनकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके लाल आसन पर बैठ जाएं। फिर लकड़ी की चौकी पर गंगा जल छिड़कें और उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछा लें। कपड़ा बिछाने के बाद आप हनुमान जी की और सीता राम जी की प्रतिमा स्थापित कर दें। इसके बाद हनुमान जी के आगे चमेली के तेल का दीपक जलाएं। उन्हें लाल पुष्प, चोला और सिंदूर अर्पित करें। हनुमान जी को लाल लंगोट या जनेऊ अर्पित करें, इत्र छिड़कें। तत्पश्चात हनुमान चालीसा या हनुमान जी के मंत्रों का जाप करें या बजरंग बाण और राम स्तुति का पाठ भी कर सकते हैं। हनुमान जी को पान का बीड़ा भी अति प्रिय है, इसलिए हनुमान जी को पान अवश्य अर्पित करें। इसके बाद हनुमान जी की आरती करें और गुड़ चने और बूंदी के प्रसाद का भोग लगाएं। आप ध्यान रखें कि नैवेद्य अर्पित करते समय तुलसी दल अवश्य रखें। दोस्तों, मंगल कामना के लिए इमरती का भोग लगाना अति शुभ माना गया है। हनुमान जयंती के दिन सभी प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए रामचरितमानस का पाठ करना अत्यंत शुभ माना गया है। भोग लगाने के बाद हनुमान जी से क्षमा याचना अवश्य करें, क्योंकि अक्सर पूजा में जाने अनजाने कोई न कोई भूल हो जाती है। अगर हो सके तो इस दिन बंदरों को गुड़ और चना अवश्य खिलाएं। इस दिन बंदरों को गुड़ और चना खिलाना काफ़ी शुभ माना जाता है। इस दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाने से सारी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी हो जाती हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।